Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो से तीन बूंद तेल में बनने वाला एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता। आप एक बार इस नाश्ते को बनाकर खाएंगे तो बार बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर ले, साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए आज हम इस्तेमाल करेंगे चना दाल का। इस चना दाल को हमने रात भर भिगो कर छोड़ा था। अगर आपके पास कम टाइम हो तो आप इसे दो घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो अब इस चना दाल को हम एक मिक्सिंग जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर हमने बस एक कप चना दाल ली है। बहुत ज़्यादा दाल का इस्तेमाल आपको इस नाश्ते के लिए नहीं करना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमने दाल को ट्रांसफ़र कर दिया है। तो सिर्फ आपको दाल ही डालनी है, इसमें आपको पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। तो इस तरह से दाल डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन लहसुन की कलियाँ। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो छोटी गांठ अदरक के टुकड़े और यहाँ पर साथ में हम डालेंगे तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी धनिया पत्ती। तो बहुत ही थोड़ी सी डालनी है आपको, आप चाहें तो इसे काट कर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो अब इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे आधी लौकी। लौकी से हमारा जो नाश्ता होगा वो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और tasty बनेगा और ये थोड़ा सा सॉफ्ट भी रहेगा। तो इन सभी चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम फटाफट से पीस लाते हैं। तो फ्रेंड, हमने अपनी थाली दाल को अच्छे से पीस कर रेडी कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी वो कुछ इस तरह की होगी। तो अब अपनी दाल को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इस दाल को पीसने में आपको बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आपको लग रहा है कि इसे पीसने में दिक्कत आ रही है तो आप एक से दो चम्मच के करीब पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अब इस पेस्ट में हम डालेंगे आधा कप जितना गेहूं का आटा और इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे आधा कप जितनी सूजी। तो यहाँ पर हमने बारीक वाली सूजी ली है, आप चाहें तो कोई भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इन दोनों की जो रेशियो होगा वो बिल्कुल सेम होगा और इन सभी चीज़ों को हम आपस में अच्छे से मिला देंगे। आटा और सूजी डालकर हम इसे आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा थिक हो जाए। और सूजी और आटा डालने से आप देखेंगे ये थोड़ा सा थिक होने लगेगा। इसे आपको एक से दो मिनट के लिए छोड़ देना है क्योंकि सूजी को फूलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसके अंदर का जो भी मॉइस्चर होगा वो थोड़ी देर में ख़त्म हो जाएगा। फ्रेंड, मिक्सचर को रेस्ट करते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से स्पाइस। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। अगर आपकी हरी मिर्च तीखी है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जितना सफ़ेद तिल। थोड़े से कलर के लिए हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितना हल्दी पाउडर और इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा ही साबुत जीरा। एक चौथाई चम्मच जितना ही हमें इसमें जीरा डालना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक।
और नमक ऐड करने के साथ ही हम इसमें डालेंगे पिंच ऑफ बेकिंग सोडा। यहाँ पर आपको बेकिंग सोडा इस्तेमाल करना है, बेकिंग पाउडर नहीं। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक नींबू का रस। तो बेकिंग सोडा के ऊपर ही आपको नींबू का रस डालकर इसे अच्छे से एक्टिवेट कर लेना है और इसके बाद इसे आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमने अपने स्टीमर को भी तैयार कर दिया है ताकि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से स्टीम हो जाए। तो ये काम आपको दो से तीन मिनट पहले ही कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है ताकि इसमें अच्छे से स्टीम बन जाए। तो चलिए फ्रेंड, इसे हम अच्छे से ढककर स्टीम होने देते हैं। इसके बाद हम इस तरह का एक स्टीमर प्लेट ले लेंगे और इस पर अपने नाश्ते को हम अच्छे से शेप दे देंगे। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे हाथों में ताकि हम अपने नाश्ते को अच्छे से शेप दे पाएँ और ये हमारे हाथों पे बिल्कुल भी चिपके नहीं। आप चाहें तो ऑयल की जगह पर पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उससे भी हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से आपको थोड़े थोड़े अमाउंट में इस मिक्सचर को लेना है और इसे आप बहुत ही हल्के हाथों से इस तरह से लंबाई में ओवल शेप में बना लेना है। तो यहाँ पर हम इसे ओवल शेप दे रहे हैं, आप चाहे तो इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको इस शेप को बनाकर रेडी कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा पहला नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। तो अब इसे हम स्टीमर प्लेट पर डाल देंगे और इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को बनाकर रेडी करेंगे। तो बहुत ही कम समय में हमारा ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा tasty और हेल्दी होता है। तो देखिए फटाफट से हमने सारे नाश्ते को बनाकर रख दिया है। तो इसे आपको थोड़ी थोड़ी दूर पर रखना है। तो चलिए फटाफट से इसी तरह से अपने सारे नाश्ते को हम शेप दे देते हैं। तो हमने अपने सारे नाश्ते को अच्छे से शेप देकर रेडी कर लिया है। तो अब फटाफट से हमें इसे स्टीमर में डाल देना है ताकि ये अच्छे से स्टीम हो जाए। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम कवर करके 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से स्टीम करेंगे। तो इसे आपको बीच में खोलकर बिल्कुल भी चेक नहीं करना है, वरना हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से राइस नहीं होगा। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम स्टीम होने देते हैं। तो तकरीबन 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अब अपने नाश्ते को हम चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारा जो नाश्ता है वो काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है और ये थोड़ा सा ब्रेक भी हो चुका है ऊपर से। तो ये साइन होता है कि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही अच्छे से कुक हुआ है। तो अब इस नाश्ते को हम प्रॉपरली ठंडा होने देंगे। जैसे ये ठंडा हो जाएगा हम इस तरह से पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से इसके छोटे छोटे स्लाइस को कट कर देंगे। तो आधा आधा इंच की दूरी पर हम इसे कट करेंगे और आप देख सकते हैं इसके अंदर कितनी सारी जालियाँ बन गई हैं और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बनता है। तो इस तरह से अपने सारे नाश्ते को हम फटाफट से कट कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने अपने सारे नाश्ते को कट करके रख लिया है। आप चाहें तो इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। बाद में जब आपको इस्तेमाल करना हो तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक पैन में डालेंगे आधा छोटा चम्मच के करीब तेल। तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो सबसे पहले तेल को गर्म करने के बाद हम इसमें डालेंगे करी पत्ता। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा, थोड़ी सी हींग डालेंगे ताकि इसका जो फ्लेवर है वो इन्हेंस हो जाए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितनी राई। राई को हम अच्छे से चटकने देंगे। उसके बाद अपने तैयार किए हुए नाश्ते को हम इसमें डाल देंगे। तो अब अपने नाश्ते को हम एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्पी होने तक इसे फ्राई करेंगे ताकि हमारा जो नाश्ता है वो थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। तो यहाँ पर हमने इसमें थोड़ी सी सफ़ेद तिल भी डाल दी है ताकि इसका जो टेस्ट है वो नाश्ते में बहुत ही अच्छे से आए। तो अब इस तरह से हम इसे हल्का हल्का चला लेंगे।
इसके साथ ही हम इसके ऊपर थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी ही अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारा नाश्ता ऊपर से भी थोड़ा सा चटपटा लगे। ये टोटल ऑप्शनल है, अगर आपका मन हो तो आप डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे अच्छे से क्रिस्पी कर लिया है। तो बस एक से दो मिनट आपको इसे बराबर चलाते हुए क्रिस्पी कर लेना है ताकि ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए। और जैसे ये एक साइड से अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा, आप देखेंगे इसका जो कलर होगा वो थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से जब आपको लगे कि ये दोनों साइड से काफ़ी अच्छे से क्रिस्पी हो गया है, तब आपको इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेना है। ये ठंडी होने के बाद भी अच्छी लगती है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ इंजॉय कर सकते हैं या फिर आप इसे चाय के साथ भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और tasty nasta बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे मैं आपको तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ऊपर से जितनी क्रिस्पी है, अंदर से उतनी ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसे शेयर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thank you for watching.